कोई व्यक्ति अपनी समस्या को आपके सम्मुख रखता है, तब वह आप पर ईश्वर के जैसे पूर्ण विश्वास रखता है। विश्वास जो औरों पर कर हम दुखी होते हैं, क्यों ना हम खुद विश्वास की मर्यादा में रहें। मन के जिस दर्वाजे से शक अंदर प्रवेश करता है, प्यार और विश्वास उसी दर्वाजे से बाहर निकल जाते हैं। कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, क्यों कर रहा है, इस सबसे आप जितना दूर रहेंगे, उतना ही ज़्यादा खुश रहेंगे। बेकसूर कौन होता है इस जमाने में, पस सबके गुनहा पता नहीं चलते। थोड़ा सा छुप-छुप कर अपने लिए भी जी लिया करो, कोई नहीं कहेगा, ठक गए हो, आराम कर लो। कुछ लोग मुझे गलत समझते हैं, तो मुझे बुरा नहीं लगता, क्योंकि वो लोग मुझे उतना ही समझते हैं, जितनी उनमें समझ हैं। एक साथ चार कंदे देखकर मुर्दे के मन में विचार आया, एक ही काफी था, अगर जीते जी सहारा मिल गया होता। रोटी से विचित्र कुछ भी नहीं, इंसान पाने के लिए भी दोड़ता है, और पचाने के लिए भी। कबर में दफनाते ही सारे रिष्टे तूट जाते हैं, चंद दिनों में अपने अपनों को भूल जाते हैं, कोई नहीं रोता उम्र भर किसी के लिए, वक्त के साथ आशू भी सूख जाते हैं। जिन्दगी के हाथ नहीं होते, लेकिन कभी कभी वो ऐसा थपड मारती है, जो पूरी जिन्दगी याद रहता है। थोड़ी मस्ती, थोड़ा सा इमान बचा पाया हूँ, ये क्या कम है, मैं अपनी पहचान बचा पाया हूँ। कुछ उम्मीदें, कुछ सपनें, कुछ महकी-महकी यादें, जीने का मैं इतना ही सामान बचा पाया हूँ उम्र भर बोज उठाया उस कीलने, और लोग तारीफ तस्वीर की करते रहें मैं खुश हूँ, कोई मेरी बात तो करता है, बुरा कहता है तो क्या हुआ, वो याद तो करता है कौन कहता है कि नेचर और सिगनेचर कभी बदलता नहीं बस एक चोट की जुरूरत है अगर उंगली पे लगी तो सिगनेचर बदल जाएगा और दिल पे लगी तो नेचर बदल जाएगा बड़पन बड़े आदमियों के संब्सक्राइब